नमस्कार दोस्तों, मैं हूं HIMANSHU SHARMA और हर बार की तरह वादे के मुताबिक आपके सामने हाजिर हूं पांच नए geographical terms लेके। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ें और देखें कौन-कौन से शब्दों का खजाना है आज हमारे पास, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और दूसरों तक भी पहुंचाना ना भूलें ताकि वो भी नई-नई चीज़ें सीख सकें। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का पहला शब्द कौन सा है। एल्गी। भाई बहुत ही इजी शब्द है ये। एल्गी यानी कि हिंदी में इसको काई बोलते हैं। आते जाते आपको तालाबों में, पोखरों में, सड़कों के किनारे जो भी पॉन्ड्स मिलते हैं वहां पे आपको देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। अब ये होता क्या है? A very simple plant that grow mainly in water, ये तो बहुत सिंपल लिख दिया। देखो जैसे कि जो हमारा सरफेस होता है, जमीन होती है, वहां पर घास उगती है ना, एक तरह की घास है जो कि पानी में उगती है, ठीक है, इसको हम एल्गी कहते हैं। समझ में आ गई बात? हमारा एंथ्रोपोसेंट्रिज्म, देखो भाई एक तरह का स्टेट, एक तरह की अवस्था या फिर क्वालिटी जिसका फोकस ह्यूमन बीइंग है, ठीक है, या फिर इसमें इज्म लगा हुआ है तो एक तरह का वाद भी है ये, एक इस तरह का वाद जिसमें मानव केंद्र में रहता है, ठीक है, उसको हम एंथ्रोपोसेंट्रिज्म कहते हैं। जैसे जातिवाद होता है जिसमें जाति केंद्र में है, वैसे यहाँ पर मानववाद यानी कि एंथ्रोपोसेंट्रिज्म, जिस किसी भी बात या जिस किसी भी चीज में हम मानव को केंद्र मान लेते हैं उसी से सब कुछ इफेक्ट होता है, वही डोमिनेटिंग है उस फेनोमेना में, तो उसको हम एंथ्रोपोसेंट्रिज्म कहेंगे। बाप रे, इतना बड़ा शब्द है एंथ्रोपो जियोमॉर्फोलॉजी। एंथ्रोपो को अलग कर लीजिए, जियोमॉर्फोलॉजी को अलग कर लीजिए, तो आप देखेंगे जियोमॉर्फोलॉजी ज्योग्राफी की एक ब्रांच है जिसमें हम भू आकृतियों के बारे में पढ़ते हैं और वो कैसे बनी उनकी प्रोसेसेस के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। और एंथ्रो में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं एक वीडियो में कि एंथ्रो होता है मानव विज्ञान, मानव के बारे में पढ़ते हैं, उनकी उत्पत्ति से लेके जैसे जैसे उनका इवोल्यूशन हुआ है वो सारी चीजें एंथ्रो में पढ़ी जाती हैं। तो जियोमॉर्फोलॉजी में हम क्या पढ़ते हैं? Process and land forms. Anthro में हम पढ़ते हैं मानव। तो अब यहाँ पर अगर दोनों को डिसइंटीग्रेट करके हम अगर मतलब निकालना चाहें तो यहाँ पे भी भू आकृतियां हैं जिनमें मानव का हस्तक्षेप यानी कि इंटरफेरेंस देखने को मिलता है। तो इस तरह की आकृतियों को हम क्या कहेंगे? एंथ्रोपोजियोमॉर्फोलॉजी। हम एक बार डेफिनेशन भी देख लेते हैं। The study of landforms and processes resulting from human activities. Human activities के थ्रू जो भी लैंडफॉर्म्स बने हैं उनकी स्टडी को हम कहते हैं एंथ्रोपोजियोमॉर्फोलॉजी, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा एंटी अर्बनिज्म। भाई एंटीवायरस क्या? वायरस होता है जो खराब कर देता है, एंटीवायरस जो कि वायरस को हटा देता है। जैसे अर्बनिज्म का क्या मतलब है? शहरों को बढ़ावा देना, शहरों की चीज़ों को पसंद करना, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें अर्बनिज्म में आती हैं। लेकिन इसका उल्टा कर दीजिए तो एंटी अर्बनिज्म हो जाएगा। किसी भी चीज़ में एंटी लगा दीजिए तो मतलब अपोजिट हो जाता है, अपोज करने वाला हो जाता है, ठीक है। तो अ वेरी स्ट्रॉन्ग डिसलाइक, यानी कि हम शहरों को नहीं चाहते हैं, इस तरह की फीलिंग, यानी बहुत घृणा वाली फीलिंग, या फिर हम कहें कि शहरों को लोग अच्छे नहीं होते हैं, वो बहुत घमंडी होते हैं, इस तरह की फीलिंग, या इस तरह के जब हम एक्सक्यूजेस देते हैं, इस तरह के हम आर्ग्यूमेंट देते हैं, तो इस तरह की फीलिंग को हम क्या कहते हैं, अर्बनिज्म का उल्टा एंटी अर्बनिज्म कहते हैं, ठीक है। है हमारा एपेहेलियन। ये थोड़ा सा सेलेस्टियल बॉडी से, यानी कि हमें स्पेस में जाना पड़ेगा, सोलर सिस्टम में जाना पड़ेगा। क्या होता है एपेहेलियन? भाई देखो, सन और पृथ्वी के बीच की दूरी जिस दिन सबसे ज्यादा होती है, सबसे ज्यादा यानी कि लगभग 152 मिलियन किलोमीटर होती है। ऑन एन एवरेज तो 150 मिलियन किलोमीटर है, लेकिन जब सबसे ज्यादा होती है तो 152 मिलियन किलोमीटर होती है। उस अवस्था को हम एपहेलियन कहते हैं, ठीक है। The point farthest from the sun in the orbit of a comet और अ प्लैनेट। यहाँ पे कॉमेट और प्लैनेट की बात हो रही है तो प्लैनेट में हम अपनी पृथ्वी ले ले रहे हैं, तो पृथ्वी से सन की दूरी जब सबसे ज्यादा होती है तो उस कंडीशन को हम एपेहेलियन कहते हैं, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के पांच शब्द। आपको अगले वीडियो में नए पांच शब्दों के साथ मिलूंगा। तब तक घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।